अब आप इस image को देखिए, you'll get to know, prism आप लोगों ने, में भी ना देखा हूँ, या हो सकता है देखा हूँ, prism में आप एक और से light डालते हैं, वो prism के अंदर जाता है, और फिर 7 colors में डिवाइडों के बाहर निकलता है, ऐसा होता है न, विब्ग्योर में, डिवाइडों के बाहर आजाता है, जो light आप prism में डाल रहे हैं, यह है traditional society, और जो light prism के बाहर आ रही है, that is modern society, लेकिन आप prism के अंदर जाओ, आपको जो light जा रही है, वो भी मिलेगी, और जो light बाहर निकल रही है, वो भी मिलेगी, और ऐसी ही society को कहा जाता है, prismatic society, नाम clear है, क्यों नाम आया, और क्यों यह concept आया, फिर से explain कर देता हूँ, प्रिजमेटिक society के जो features हैं, अचा एकदम इसको comparison करो, इसका, example देंगे, तभी आप comparison भी घरपाओगे, आप comparison करो, इंडिया का उस समय, जब इंडिया 1800 के समय में था, हमारी society में बहुत सारी ill practices थी, या थोड़ा और पीछे जाना चाहो, तो 15-16 सताबडी में चले जाओ, हम science को बिलकुल acknowledge नहीं करते थे, religion आवशक्ता से अधिक dominant था, और उसके बाद भारत को आपने उस समय evaluate कर लिया, भारत को अभी evaluate बद करो, क्योंकि actually में हम prismatic society हैं, हम अभी prism के बाहर निकल ले ही नहीं है, we are not out of the prism, because हम बात कर रहे हैं post-colonial state की, और post-colonial state वो state है जो prism के अंदर है, वो prism के बाहर नहीं निकल पाए हैं, prism के बाहर कौन निकल गया है, USA, Germany, Australia, UK, यह prism के बाहर निकल गया है, जहां science बहुत advance है, modern principle को तवज्जो दी जाती है, जो religious element है, उनसे society बहुत ज़्यादा stick नहीं करती है, rationality या logic dominate करता है, यह वो society है, हमारे यहां क्या होता है, हम बीच में हैं, हमने मंगल यान पे orbiter भेज दिया, मंगल पे मतब मार्स पे orbiter भेज दिया, और अभी रास्ते में से जा रहे हैं, बिलने रास्ता काट दे तो रुख जाते हैं, दोनों हैं कि नहीं हैं, दोनों हैं, हम scientific values को बहुत importance देते हैं, education empowered है, logic को तवज्जु दी जाती है, modernity के principle opt करते हैं, जो बदलाव आ रहे हैं, उन बदलावों को changes को acknowledge करते हैं, लेकिन जो traditional elements हैं, वो हमने अभी छोड़े नहीं हैं, नारियल फोड़ते हैं, मुझे एक clip याद आ गए, उसमें वो नई गाड़ी खरीद कर लेकर आए थे, और उसके CCA पर नारियल फोड़ दिया उन्होंने, तो यह है traditional society, मतलब modernity क्या है कि कार्द लेकर आए हैं, एक वहिकल जो दुनिया में चल रही है, वो उन्हें खरीद नहीं चाहिए, तो उन्हेंने खरीदी, लेकिन नारियल फोड़ ना भी तो बनता है न, तो CCA पर नारियल फोड़ दिया, तो यह prismatic society है, हम बीच में हैं अभी, तो जो post-coronial states हैं, उनका एक important feature है, कि वो prismatic society को portrait करते हैं, मतलब वो countries अभी prism में हैं, prism की भीतर हैं, समझ में आ गया, मतलब हम prismatic society, मतलब हम traditional society नहीं है, traditional society इंडिया आज से 300 साल पहले था, और अभी हम modern society भी नहीं हैं, क्योंकि modern societies western countries हैं, हम अभी बीच में हैं, middle में, हम prism के भीतर हैं, तो इसलिए दोनों के feature से हां मिलेंगे, blend of both, यही definition ही है, blend of traditionalism and modernism, इसी का blend है prismatic society, जो prism के भीतर है, आसान है न, समझ में आ गया, clear हो गया, अब prismatic society के कुछ features होते हैं, अगर आप से कहा दिया जाए कि prismatic society को explain करिये, तो आपको उसके features के बारे में पता होना चाहिए, बहुत सारी जिगों आफगानिस्तान, इन्होंने बढ़िया एक्जेम्पल दिया, अफगानिस्तान या फिर मान लीजिए कुछ, खैर उन वो भी ब्लेंडी हो गये हैं, जहां पर बहुत जदा traditional values को stick करके रखा जाया, तो तालिबान को अपनी सकते example में हैं, पहली बात, Prismatic society में आपको formalism मिलता है, formalism मैंने अभी आपको बताया था, क्या है formalism? Conflict नहीं, difference, difference, laws and reality के बीच के difference को formalism कहा जाता है, formalism में ये जो word है formal, ये formal laws को represent करता है, formal laws जो state के दोरा बनाये जाते हैं, और reality, उसमें जो difference होता है, इसके बीच के gap को formalism कहा जाता है, आप India, जैसे मैं सीधा कह रहा हूँ कि India जो है, वो एक post-colonial state है, इस reference में India एक prismatic society को represent करता है, prismatic society के अगर ये features हैं, तो ये इंडिया में भी मिलेंगे, बस आप इंडिया को दिमार्ग में रख लो, सारे features बढ़ियां से समझ में आएंगे, अनलाइस करोगे, कोई difference मिल भी सकता है, नहीं भी मिल सकता है, developing countries आप एभी सकते हो, लेकिन मत कहो, क्यों कहोगे developing country, दोनों terms अलग-अलग हैं, कई बार देखे, terms जो होते हैं, वो similar होते हैं, लेकिन उनका मतलब अलग-अलग होता है, हम उन्हें synonymously use नहीं कर सकते, जैसे कई बार हम developing countries को third world country भी बोल देते हैं, periphery भी बोल देते हैं, periphery तो different concept है, बट उसका इस्तिमाल अलग reference में किया जाता है, third world country का क्या मतलब होता है, नहीं, हाँ, first world कौन था, fashion countries led by USA, second world कौन था, second block led by USSR, और third कौन था, name, जो दोनों में नहीं गए, तो third world का मतलब किसी भी तरीके से developing country नहीं है, और नहीं under developed country है, बस वो country हैं जो दो blocks में नहीं गई, अब ये बात दूसरी है कि इन countries को में जली देखोगे, तो developing और under developed मिलेंगे, तो लोग इन दुनों terms को synonymously use कर लेते हैं, बट दोनों synonymously नहीं है, दोनों की बीच का अंतर है, हम यहां कह रहे हैं कि formal rules and regulations में, पाकिस्तान second world country है, अगर आप evaluation में लोग है, तो आपको पाकिस्तान third world में नहीं मिलेगा, लेकिन developed नहीं है वो, तो दोनों का अफ सीटो सेंटों का भी था, वो confused था, ठीक है, तो देखे, यहां पे theory और practice के बीच में अंतर मिलेगा आपको, और मैंने आपको क्या कहा, कि हम post-colonial state की बात कर रहे हैं, post-colonial state prismatic society को represent करता है, prismatic society में traditionalism और modernity का blend होता है, इंडिया एक post-colonial state है, मतलब इंडिया भी prismatic society को represent करता है, मतलब हम जितने भी features बता रहे हैं, वो इंडिया में भी मिलेंगे, पहला वाला पकड़िये, formalism, formal rules and regulations in practice में difference होता है, इन countries में, rules कुछ और होते हैं, ground पे कुछ और होता है, यह आपको इंडिया में मिलता है की नहीं, डौरी prohibition act बन गया है की नहीं बन गया है, क्या डौरी नहीं ली जाती है इंडिया में, या नहीं दी जाती है, एकदम बढ़िया से ली दी जाती है, rates fix होते हैं, doctor का इतना, engineer का इतना, और I.S. का जितना वो मांग ले, हाँ, तो सबके rates fix हैं, तो डौरी खतम नहीं होई है, it's not ended now, इस पे बड़ी debate होती है, हाँ, मतब part है, ये gift बोलते हैं वो लोग उसको, और मांगते भी नहीं है, मतब डौरी मांगते नहीं है, बस कहते हैं कि, हाँ, जो आप दे सके, उतना दे दीजेगा, हमने अपनी बिटिया की साधी में, इतना दिया था, ये उसके बाद add हो जाता है, तो मतलब ये minimum landmark है, इसके उपर आपके जो मरजी, वो minimum होता है, तो कहने का मतलब कि, ऐसे बहुत साथ rules and regulations हैं, जो आपको theory में मिलेंगे, practice में नहीं मिलेंगे, और ये हर prismatic society का feature है, including India, इंडिया में भी आपको मिलेगा, दूसरा, polycommunalism, poly का मतलब होता है, एक से ज़्यादा, मतलब यहाँ पर, एक से ज़्यादा communities पाई जाती है, और ये दूसरे कोई trust नहीं करती, ये हर prismatic society का feature है, क्या ऐसा भारत में नहीं है, है, भारत एक prismatic society है, यहाँ पर बहुत सारी communities है, जो एक दूसरे कोई trust नहीं करती है, तीसरा, हाँ, हर prismatic society में, किसमें पढ़ा था, पोस्ट बिहेवरिवरिसम में हमने फॉर्मेट, जो फॉर्मेलिजम था उसे पढ़ा था, अब भाई रिकाल कर रहा हूँ, बहुत देर से गंभीर मुद्रा में, किसी reference में हमने देखा था, में भी वो keyword आया था, just keyword आया था, उसकी कोई detail नहीं थी, मैंने आपको ऐसे detail में समझा दिया था, मतलब वो keyword वहाँ पर आया था, और मैंने उसे ऐसे ही आपको explain कर दिया था, formalism को, हाँ, और मैंने यह बोला भी था, कि formalism मैं आपको बाद में अच्छे से explain करूँगा, उसके मैंने आपको keyword ऐसे, merely meaning बता दी थी, तो formalism इंडिया में है, ठीक है, तीसरा point है, poly-normativism, और इसका मतलब यह है, कि यहाँ पर कई सारे norms exist करते हैं, prismatic society में, वो कई बार rational होते हैं, और कई बार irrational होते हैं, लेकिन किसके respect में, अब देखे, rational और irrational बड़ा, मतलब विवादित मुद्दा है, it's very debatable, कि what do you mean by rational, what do you mean by irrational, जो मेरे लिए irrational है, वो आपके लिए rational हो सकता है, जैसे मैं कहता हूँ, कि अगर बिल्ली रास्ता काट दे, तो अब rational और irrational, इसे आप कैसे define करोगे, अब उसमें कुछ defining नहीं हो नहीं चाहिए, with respect to law, and policy making, वो चीज़े law को follow करती हुई नहीं मिलेंगी, जैसे dowry जो है, वो ली जा रही है, अब ये law के respect में irrational है, legal भी नहीं है, और rational भी नहीं है, आप dowry नहीं ले सकते, नहीं लेना चाहिए आपको, लेना भी नहीं चाहिए और ले भी नहीं सकते, तो law के respect में यहाँ पर आपको rational और irrational, दोनों तरीके के norms मिलेंगे, ये prismatic society का feature है, इंडिया में बहुत सारे मिल जाएंगे, चौथा, functional overlapping, किसका क्या काम है, clear नहीं है, ये आपको prismatic society में मिलेगा, किसका क्या काम है, ये clear नहीं है, functional overlapping, एक ही काम, एक से ज़्यादा organizations कर रहे हैं, coordination नहीं है, सभी लोगों को एक ही काम दे दिया क्या है, जैसे, जैसे सड़क बनती है, municipal body बालों को फटाक से आदाता है, किया रहे, अभी pipe तो डाला ही नहीं है, खड़क बनके तयार नहीं हुए, कि वो आ जाएंगे pipe डालने के लिए, उसका तो pipe डाल देंगे, उसका बनाएंगे थोड़ी, उसको ऐसे से करके, peat part के चले जाएंगे, अब वो ऐसे ही रहेगा, तो किसी को clear नहीं है, कि उसका क्या काम है, functional overlapping में यही होता है, functional overlapping का आप अच्छा example लेना चाहते हो, तो formalism, fundamentally जो prismatic society है, इसमें पाकिस्तान भी आ जाएगा, बढ़िया सा example आपको, यह तो एक आप बोल चाल की भासा का example हो गया, बाकि आपको functional overlapping का अच्छा example मिलेगा पाकिस्तान में, यहाँ पर government और army लगभग एक काम कर रही है, army भी govern कर नहीं है, और government तो govern करी रही है, इसलिए उसे deep state कहा जाता है, over developed state भी कहा जाता है, ठीक है, वो अभी हम देखेंगे क्या होता है, तो यह functional overlapping आपको मिलेगी, ठीक है, points clear हो रहे हैं, यह सारे आपको इंडिया में भी देखने को मिलेंगे, minute level पे जाओ थोड़ा सा, separation of power है, lose है, lose separation of power है, तो मतलब law making का का काम किसका है, पाकिस्तान में बहुत ब्रॉडर लेवल पे मिलेगा, यह आपको prismatic society में मिलेगा, ठीर आप और minute level पे जाओंगे तब इंडिया में मिलेगा, बहुत ब्रॉडर लेवल पे इंडिया में नहीं मिलेगा, पाकिस्तान में बहुत ब्रॉडर लेवल पे मिलेगा, इसके बाद economic system, आपको prismatic society में bazar canteen model मिलेगा बazar canteen model का मतलब यह है कि कुछ लोग तो सामान जाके बाजार में खरीदते हैं और कुछ लोग canteen में खरीदते हैं केंटीन समझते हो कभी canteen से सामान मंगवाया है अगर आपके घर में कोई army में हो BSF में हो, तो आप subsidized rate में सामान लेते हो, ठीक है, तो यहाँ पर जो canteen है, वो representing करता है कि कुछ लोगों को सामान, market rate पर मिल रहा है, कुछ को canteen rate पर मिल रहा है, बहुत सस्ता, टेकसेस वगरा नहीं लगते हैं, तो जिसके पास भी, मतलब यह सुविधा होती है, वो उसका इस जा रही हो, या किसी product subsidy दी जा रही हो, यह हो रहा है कि नहीं हो रहा है, आपको हर prismatic society में मिलेगा, कुछ लोग सामान market rate पर खेडते हैं, कुछ लोगों को यह subsidized rate पर मिलता है, exemplification के लोगों इसको canteen डाल दिया है, बट यहाँ पे जो subsidies वगरा दी जाती है, सरकार के तरह वो बज़दार केंटीन मोडल का example है, तो यह feature आपको prismatic society मिलेगा, छठा administrative system, administrative system में आपको, वो मिलेगा जो Bollywood में बहुत रहता है, क्या रहता है वो, अच्छा नेपोटिजम, मुझे यार्दी नहीं आ रहा था, administrative system, कहीं तो rule के उपर वर्क करता है, और कहीं पर आपको kinship, family kinship norms मिलेंगे, मतलब कुछ लोग तो बहुत मैनत करके administration में जा पाएंगे, और कुछ लोग यूँ ही चले जाएंगे, just because they have influenced, they have influenced, और they have someone, जो उने आसानी से वहाँ enter करवा देगा, यह system आपको prismatic society में मिलेगा, इंडिया में है की नहीं है, है न, है, judiciary में भी है, ठीक है, administration में, साथ वहाँ, attainment norms, birth achievement, यह आपको prismatic society में मिलेगा, कुछ लोग by birth advantage की condition में रहेंगे, और कुछ लोग by birth disadvantage की condition में रहेंगे, और equality को establish करने का कोई solid mechanism नहीं होगा, यह आपको prismatic society में मिलेगा, इंडिया में भी है, हाँ, हाँ, आप कहीं और पैदा हुए आपकी गलती है, class system, class system, यह तो बात हो गई, class की, अगर आप कास्ट की बात कर लो, सबसे prominent example है, आप किसी certain race टे बिलॉंग करते हो, जो उस country में dominant नहीं है, तो आप disadvantage में हो, ठीक है, किसी ethnic group से बिलॉंग करते हो, हम तो overall Asia, Africa, Latin America, सबकी बात कर रहे हैं, इंडिया को तो मैंने आपको example इसलिए लेने को कहा, ताकि आपको समझ में अच्छे से आए, विकाज इंडिया भी prismatic society का example है, heterogeneity, modernity, और tradition, दोनों का blend, यह आपको मेलेगा, prismatic society, clear, prismatic society को अगर आपको लिखना हो, तो यह 8 features mention कर दीजेगा,